Hello friends, welcome back once again. Friends, हम लोग बात करेंगे आज नए टॉपिक के बारे में और हमारा जो नया टॉपिक है आज का वो है आपका लिंग संलग्नता। मतलब कि हमने लिंकेज जाने थे और सेक्स डिटर्मिनेशन जाना था, दो चीजें हमने अलग अलग रूप में जाना था। सेक्स डिटर्मिनेशन क्यों होता है? क्योंकि सेक्स डिटर्मिनेशन जो होता है कि किस तरह से जो नया बच्चा जन्म लेगा वह बच्चा लड़का होगा या लड़की होगा, इनके बारे में हमने जानकारी प्राप्त करी थी, ठीक है। उसके बाद हमने क्या जाना था, लिंकेज जाना था कि कैसे एक गुण जो होंगे अगली पीढ़ी के साथ अटैच होगा या अगली पीढ़ी तक हो जाएगा, इस केस को जाना था। ये दोनों केस के बारे में अब दोनों को एक साथ मिलाकर हमें क्या जानना है, अब जानना है कि लिंग संलग्नता अर्थात कि Sex Linkage, कि किस तरह से आपका जो लिंकेज होगा आपका सेक्स क्रोमोसोम में होगा तो किस कंडीशन में वह आगे की तरफ आपको लेके जाएगा, ठीक है। तो हमको आज का टॉपिक क्या जानना है, आज जानना है हम लोग को टॉपिक वो है आपका लिंग संलग्नता। लिंग संलग्नता का मतलब क्या हो गया, Sex Linkage. मतलब क्या कि किस तरह से हमारा जो सेक्स क्रोमोसोम है वह लिंक्ड होता है अर्थात कि जुड़ा होता है, इनके बारे में हमें जानना है। तो सेक्स क्रोमोसोम की बात की जाए तो सेक्स क्रोमोसोम दो तरह के होंगे, ठीक है, दो तरह के होंगे। एक होते हैं हेमोमॉर्फिक, हेमोमॉर्फिक, और दूसरा क्या कंडीशन होगा, दूसरा कंडीशन होता है हेट्रोमॉर्फिक। क्या होता है, हेट्रोमॉर्फिक। अब हेट्रोमॉर्फिक के अंदर क्या आएगा और होमोमॉर्फिक, होमोमॉर्फिक के अंदर क्या आएगा? तो होमोमॉर्फिक के अंदर जो आएगा आपका मुख्य रूप से क्या आएगा कि ऐसे सेल जिन क्रोमोसोम जिनके गुण एक जैसे हो, जैसे ये कंडीशन है आपका, यह दंड के आकार का, दोनों एक जैसे हैं, और यहां पे देखिए ये अलग रूप में है, अलग रूप में है, दोनों अलग अलग रूप में है। तो जब आपके क्या होंगे क्रोमोसोम दोनों एक जैसे होंगे तो होमोमॉर्फिक, जब आपका एक दंडाकार और एक आपका अलग रूप में होंगे, आपका किसी भी रूप में अलग शेप बनाएगा, हुक के आकार का बनाएगा, तो वो आपका हेट्रोमॉर्फिक हो गया। तो एक जैसे हमें कहाँ मिलेंगे, जब एक ही क्वालिटी दोनों में हो, मान लीजिए कि एक्स क्रोमोसोम ये है तो ये भी एक्स हो, तो दोनों आपका क्या हो गया, होमोमॉर्फिक हो गया। लेकिन यहाँ पे एक्स मान लीजिए कि क्या हो गया, ये दंडाकार, क्योंकि यहाँ पे दंडाकार एक्स है, लेकिन यहाँ पे जो आपका हुक के आकार का है वो कौन सा कंडीशन है आपका, वाई। अर्थात क्या कि सेक्स आपका क्रोमोसोम की बात करेंगे तो सेक्स क्रोमोसोम आकार के हिसाब से दो रूप में होते हैं। तो दो रूप में कैसा, एक होगा होमोमॉर्फिक और दूसरा होगा हेट्रोमॉर्फिक। अब जरा गौर करने वाली बात आती है कि इसमें किस क्वालिटी पर जाके हमें संलग्नता बनेगी। तो संलग्नता का मतलब होता है जो किसी क्वालिटी के साथ क्या हो जाए, जुड़े, किसी क्वालिटी के साथ मिले। तो मिलेगा कहाँ पे? क्योंकि यहाँ पर भी एक्स कॉमन है और यहाँ पर भी एक्स कॉमन है। तो जब दोनों चीजें कॉमन है तो दोनों एक दूसरे से लिंक करेगा, तो क्रोमोसोम लिंक कौन सा होगा? एक्स क्रोमोसोम लिंक होगा। अर्थात क्या, जो लिंकेज वाला पार्ट है, जो लिंक्ड होने वाला है, वह लिंक्ड कैसे होगा? तो ये लिंक होगा किससे? एक्स क्रोमोसोम पे लिंक होगा। एक्स क्रोमोसोम पे लिंक होने का मतलब क्या है कि यह क्रोमोसोम जिनके साथ जुड़ा होगा वह आपका कौन क्रोमोसोम होगा? एक्स क्रोमोसोम लिंक्ड होगा। अर्थात क्या कि लिंकेज होगी, लिंग संलग्नता जो होगी वह किस क्रोमोसोम पे पाई जाएँगी? एक्स क्रोमोसोम पे पाई जाएगी। क्यों? क्योंकि यह दोनों में कॉमन है और दोनों में यह दंडाकार का एक ही आकार का दिख रहा है, इसलिए जनरली कहा जाता है कि लिंग संलग्नता होती है तो लिंग संलग्नता मुख्य रूप से, मुख्य रूप से किस क्रोमोसोम पे होंगी? मुख्य रूप से एक्स क्रोमोसोम पे होती है। क्लियर है आप लोग को? एग्जाम में कभी-कभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ जाता है कि बताइए कि आपका लिंक, Sex Linkage जो होता है वह किस क्रोमोसोम की किस वाले पार्ट पे होगा। तो कंफर्म है कि एक्स वाले पे, क्योंकि एक्स दोनों में कॉमन है और यही क्वालिटी एक साथ गुण बना के और आगे की तरफ जीन को आगे बढ़ाने की कोशिश करेगा। जब एक जैसे क्वालिटी को आगे बढ़ाएगा तो वही हमारा क्या होगा? Sex Linkage हो जाएगा। वही हमारा क्या कहलाएगा? आपका लिंग संलग्नता कहलाएगा। बताइए क्लियर है आप लोग को यहाँ तक? होमोमॉर्फिक और हेटेरोमॉर्फिक, यानी दो अलग अलग कंडीशन में युग्मक बने और यह दोनों को आगे ले जाने वाला एक ही तरह का आपका कौन है? सिर्फ एक्स क्रोमोसोम है। इस वजह से आपका Sex Linkage किस पे पहुंच गया? एक्स पे पहुंच गया। क्लियर है यहाँ पे? अब Sex Linkage पहुंच गया तब हम बात क्या कर लेते हैं कि इनके अंदर आगे चर्चा किसकी बात करेंगे। अब हम लोग बात करेंगे कुछ एग्जाम्पल के थ्रू से समझने की कोशिश करेंगे कि ये क्रोमोसोम फैलता कैसे है। हालांकि मैं एक बात आपको बता दूं कि यह जो आपका संलग्नता होता है हमारे लिए बेनिफिशियल भी होता है और हमारे लिए हानिकारक भी होता है। इनके वजह से बहुत सारे रोग भी होते हैं, ठीक है। और इन लिंकेज की वजह से आपको मैंने कल भी बताया था और आज भी बताया था आपको कि हीमोफीलिया, हीमोफीलिया, ठीक है, वर्ण अंधता यानी जिसे हम लोग कहते हैं कलर ब्लाइंडनेस, ये सभी कैसे रोग है? अनुवांशिक रोग है जो जन्म से ही होंगे बच्चे को। तो यह अनुवांशिक रोग जो होंगे किनको आपका किसके कारण होंगे? इन्हीं आपके लिंग संलग्नता के कारण होते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि हीमोफीलिया जो रोग है जिसमें रक्त का थक्का ही नहीं बनता है, बताइए किसके कारण होता है, क्यों होता है? तो उसका ऑप्शन क्या होगा आपका? Sex Linkage के कारण यह रोग होता है। वर्णांधता, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए कि वर्णांधता का रोग और हीमोफीलिया का रोग ज्यादातर किसमें देखने को मिलता है?
महिलाओं में या पुरुष में, और क्यों मिलता है, तो इन सभी का रीजन हम आपको क्रॉस करा के यहाँ पर दिखाने वाले हैं और उससे क्लियर हो जाएगा कि किसमें ज्यादा होगा और क्यों ज्यादा होगा। ठीक है, एक एक एग्जाम्पल के थ्रू से एक एक हम लोग क्या क्रॉस कराकर आपको सामने दिखाएंगे कि ये रोग कैसे फैलता है और लिंकेज के प्रभाव के कारण यह रोग आगे एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक कैसे जाता है। ठीक है, चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं और पहला एग्जाम्पल किसका ले लेते हैं, Drosophila का। किसका Drosophila, किसका लेते हैं एग्जाम्पल, Drosophila का। जरा ध्यान रखिएगा, यही Drosophila है जिन पे प्रयोग करके मॉर्गन को क्या मिल गया, मॉर्गन को क्या मिला, तो मॉर्गन को मिल गया आपका नोबेल प्राइज। ठीक है, Drosophila, Drosophila के दो प्रजाति लेकर ली गई, जिसमें एक आपका फीमेल लिया गया अर्थात कि मादा, मादा के अंदर तो दोनों एक ही जैसे होंगे। ठीक है, इनकी क्या क्वालिटी थी कि यह रेड आइज वाली थी, इनकी आंखें कैसी थी, वह लाल आंखें थी, राइट। और जो मेल लिया गया, मेल के अंदर क्या लिया गया कि इनकी आंखें उजली थी, इनकी आंखें कैसी थी, उजली थी, मतलब व्हाइट आइड। क्लियर है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि ये दोनों पॉजिटिव हो गए, मतलब डोमिनेटेड हो गए, और ये भी डब्ल्यू होंगे आपका, लेकिन ये जो होगा ये पॉजिटिव होगा, ये हमेशा आपको ध्यान रखना है। क्लियर है। अब इस कंडीशन में दोनों के बीच में आपका क्या हो गया, क्रॉस हो गया। ठीक है, ध्यान रखिएगा ये वाला क्या हमारा फीमेल है, तो ये वाला क्या है हमारा मेल है। ध्यान रखिएगा एफ और एफ दोनों के अगर युग्मक की बात करें तो युग्मक ये दोनों एक दूसरे के अलग है, दो युग्मक इसका, दो युग्मक इसका। अब इन दोनों के बीच में क्रॉस कराते हैं, दोनों के बीच में क्या कराते हैं हम लोग, क्रॉस कराते हैं, और समझने की कोशिश करते हैं क्रॉस के माध्यम से कि कैसे यह प्रभावित होता है। अब देखिए पहला रेड आइज वाला क्रॉस करेगा व्हाइट आइड वाले से, तो ये क्या मिलेगा आपका, ये मिलेगा आपका रेड आइज वाला एक, और एक ये मिलेगा डंडाकार किसका, व्हाइट आइज वाला का। ठीक है, फिर ये रेड आइज वाला क्रॉस करेगा आपके किससे, इस हुक वाले से। क्लियर है। अब ये क्रॉस किससे करेगा, फिर इस रूप में करेगा आपका, ये क्या होगा आपका, इस फॉर्म में होगा और आखिरी क्रॉस करेगा इस कंडीशन में, जिसमें क्या मिलेंगे आपको, एक रेड आइज वाला और एक क्या मिलेगा जी, हुक वाला कंडीशन। क्लियर है यहाँ तक? यहाँ तक आपको क्लियर है आप लोग को? अब इस कंडीशन में क्रॉस होने के बाद देखिए आपको क्या प्राप्त हो रहा है। इस कंडीशन में क्रॉस होने के बाद क्या मिलेगा, तो F1 पीढ़ी में क्या मिलेगा आपको, F1 पीढ़ी में सब देखने को क्या मिल रहा है जी आपको, मेल और फीमेल जो भी दिखेंगे सभी के सभी आपको रेड आइज वाले ही दिखेंगे आपको, ठीक है। देखिए ध्यान से, यहाँ पे मैंने बताया था कि डोमिनेटेड है, यहाँ पे डोमिनेटेड है तो यहाँ पे डोमिनेटेड ये रहेगा आपका, तो ये आपका क्या है, ये फीमेल वाला पार्ट है और ये आपका मेल वाला है। मान लीजिए कि यह एक, यह दोनों मान लीजिए एक्स एक्स है और ये एक्स है और ये वाई है। ध्यान से समझिएगा जरा, ये दोनों एक्स एक्स है और ये एक्स है और वाई है। तो इस कंडीशन में इसका एक्स इस एक्स से मिलेगा तो दोनों तो एक्स एक्स ही बनाएगा, लेकिन यहाँ पर एक्स आपका कौन वाला डोमिनेटेड है, या फीमेल वाला, तो उस कंडीशन में यहाँ पे तो कंफर्म है कि फीमेल होगा, फीमेल होगा, लेकिन फीमेल की आंखें कैसी होंगी, तो ये आपका रेड आइज वाला डोमिनेटेड है, मतलब फीमेल होगा, लेकिन कैसी होंगी, रेड आइज वाली। बात समझ में आ रही है आपको? बात समझ में आ रहा है यहाँ पे? अगला कंडीशन में देखिए यहाँ पे ये हुक वाला है और ये क्या आपका, ये फीमेल वाला पार्ट है, तो मेल और फीमेल दोनों आपका एक्स और वाई मिल गए, तो यहाँ पे कंडीशन एक्स और वाई क्या बन गया, और एक्स वाई का कंडीशन किसका होता है, एक्स वाई का कंडीशन मेल का होता है, तो यहाँ पे बनेगा मेल, ठीक है, लेकिन इस मेल का कंडीशन क्या होगा, डोमिनेटेड लाल वाला है, इस वजह से इसकी आंखें कैसी होंगी, लाल होगी। फिर यहाँ पे देखिएगा ये आपका डोमिनेटेड है रेड, तो आंखें लाल होंगी, ठीक है, और दोनों का कंडीशन एक्स एक्स वाला ही है, तो इस कंडीशन में यहाँ पे क्या बनेगा, फीमेल बनेगा। अब यहाँ पे देखिएगा कंडीशन, यहाँ पे एक्स और ये वाई हो गया, तो इस कंडीशन में यहाँ पे बनेगा कैसा स्ट्रक्चर, मेल वाला, और लेकिन यहाँ पे आपका रेड आइज डोमिनेटेड है, इस वजह से इसकी आंखें कैसी होगी, लाल होगी। तो ये हमें क्या प्राप्त हुआ, एफ वन जनरेशन। क्या प्राप्त हुआ, फर्स्ट जनरेशन हमें, अर्थात कि पहली पीढ़ी हमें प्राप्त हुई। बताओ यहाँ तक क्लियर है आप लोग को, ये क्रॉस समझ में आ रहा है आप लोग को? Drosophila पे हमने प्रयोग किया, Drosophila में एक मेल और एक फीमेल गैमेट को हमने लिया, ठीक है। मेल और फीमेल गैमेट में क्या लिया कि फीमेल वाले में हमने रेड आइज लिया, और रेड आइज क्या आता है यहाँ पे, डोमिनेटेड है, ठीक है, और यहाँ पे व्हाइट आइज वाला डोमिनेटेड नहीं है, रिसेसिव क्वालिटी का है। उस कंडीशन में दोनों के बीच क्रॉस हुआ और एफ वन जनरेशन में हमें क्या प्राप्त हुए, यहाँ पे हमें प्राप्त हुए दो आपका मेल प्राप्त हुआ और दो हमारा फीमेल प्राप्त हुआ। क्लियर है आप लोग को, दो मेल और दो फीमेल, अर्थात कि यहाँ पे बना आपका फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का केस। कैसा बना, फिफ्टी फिफ्टी का केस बना आपको किस जनरेशन में, एफ वन जनरेशन।
क्लियर है? लेकिन एक कंडीशन ये था कि इसमें रेड आइज वाले जितने भी हमें संतति प्राप्त हुए सभी के सभी कैसे प्राप्त हुए? रेड आइज वाले हमें प्राप्त हुए, लाल आंखों वाले। अब F1 जनरेशन को जब हम क्रॉस कराते हैं तब हमें क्या प्राप्त होता है? F2 जनरेशन, अर्थात कि सेकेंड जनरेशन हमें प्राप्त होता है। अब इस Drosophila के F1 जनरेशन का क्रॉस हम कराएंगे और उस कंडीशन में F2 जनरेशन हम लाने की कोशिश करेंगे कि ये जो लाल आंखों वाले हैं इनके अंदर संलग्नता की क्वालिटी आगे कैसे बढ़ेगी। ठीक है, संलग्नता की क्वालिटी यहीं पे दोनों जुड़ जाने की वजह से यहाँ पे जो रेड दिख रहा है ना, ये संलग्नता के कारण हो रहा है। देखिए हम आगे आपको दिखाते हैं। एफ, एफ वन जनरेशन को हम क्या कर लेंगे, अब क्रॉस कराते हैं आपस में। तो एफ वन जनरेशन के गैमेट लेते हैं तो एक फीमेल लेना पड़ेगा और एक हमें क्या लेना पड़ेगा, मेल लेना पड़ेगा। तो फीमेल का क्या कंडीशन होगा हमारा, ये हो गया हमारा रेड आइज के लिए, रेड आइज के लिए हो गया। ठीक है, उसके बाद क्या है आपका, उसके साथ में एक आपको मिल जाएगा ये मेल फीमेल वाला, क्लियर, जो व्हाइट वाले के लिए था। दूसरे कंडीशन में देखिएगा तो फिर आपको क्या मिलेगा, एक रेड आइज वाला मिलेगा मेल वाले में, और एक आपका मेल वाला पार्ट मिलेगा जिसका आकार डंडाकार है, सॉरी माफ कीजिएगा, हुक के आकार का है। क्लियर है, ये हमारा फीमेल है और ये हमारा क्या है, मेल है। इसके अंदर ये दोनों एक्स एक्स है और इसके अंदर आपका एक्स वाई का कंडीशन है। इसमें क्या है कि यह आपका रेड आइड वाला है और ये भी आपका कैसा है, लाल आंखों वाला है। कंडीशन क्लियर है आप लोग को यहाँ तक। अब इन दोनों के बीच में हम क्रॉस कराते हैं, तो क्रॉस कराएंगे पहले कंडीशन में, तो यहाँ पे हमें क्या प्राप्त होगा, यहाँ पे शुद्ध रूप में हमें प्राप्त होगा कैसा, दोनों आपके प्राप्त होंगे एक्स एक्स वाला, और इस कंडीशन में हमें रेड आइज मिलेगा, वो भी प्योर क्वालिटी का दोनों रेड आइज मिलेगा, क्या, बिल्कुल प्योर क्वालिटी वाला लाल आंखें मिलेंगी हमें। उसके बाद क्या, इनका क्रॉस हम कराएंगे इसके वाई वाले से, तो यहाँ पे आपका एक मिलेगा आपका रेड आइज वाला, क्लियर, और यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, मेल वाला हुक मिलेगा। तो इस कंडीशन में क्या होगा, ये फीमेल होगा, सॉरी माफ कीजिएगा, यह मेल होगा, लेकिन मेल में कैसा होगा, रेड आइज होगा, क्लियर। अब इसका कंडीशन हम क्रॉस कराते हैं, अब क्या कहते हैं, व्हाइट वाले का क्रॉस कराते हैं इसे रेड वाले से, रेड आइज से। यहाँ क्या होगा आपका, एक तो आपका क्या मिलेगा, जो रिसेसिव क्वालिटी है, और एक डोमिनेटेड क्या मिलेगा, रेड आइज वाला। तो यहाँ पे भी एक्स एक्स कंडीशन है, यहाँ पे फीमेल बनेगा, आंखें इसकी भी क्या होगी, लाल होगी, ठीक है। और लास्ट में जो एक क्वालिटी मिलेगा, आखिरी का जो क्रॉस कराएंगे उसमें हमें प्राप्त होगा कि ये क्या प्राप्त होगा, ये आपके उजला वाला और आपका क्या, इसके पास हुक वाला आपका क्या मिलेगा, मेल मिलेगा, अर्थात एक्स वाई मिलेगा, या आपका फीमेल मिलेगा, सॉरी माफ कीजिएगा, मेल मिलेगा। और इस कंडीशन में यहाँ पे जो इसकी आंखें होगी वो कैसी होगी, व्हाइट आंखें होगी। क्लियर है यहाँ तक सब किसी को?
क्लियर है यहाँ तक आप लोग को? अब क्या है कि आपको यहाँ पर देखिए तो यहाँ पे कैसे जरा ध्यान रखिए कि यहाँ पे आपको जो फीमेल और मेल मिल रहा है, ठीक है, इनमें क्या है कि आपको आँखें देखनी है कि किस कंडीशन में आपको प्राप्त हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए 50 परसेंट आपका 50 परसेंट आपका तो कंफर्म है कि रेड आइज़ वाला मिल रहा है आपको ये। 50 परसेंट कैसा मिल रहा है आपको? लाल आँखों वाला, ठीक है। अब क्या है कि 50 परसेंट में दो कंडीशन है। एक मिनट रुकिए। ये कंडीशन आपका ये पहला वाला, फ़र्स्ट फ़र्स्ट और थर्ड, यहाँ पे दो आपका फीमेल प्राप्त हो रहा है, दो फीमेल हो रहा है तो फिफ्टी परसेंट रेड आप आइड वाले क्या मिलते हैं आपको? फीमेल मिल रहा है। फिफ्टी परसेंट रेड आइज़ वाला क्या मिल रहा है? फीमेल मिल रहा है। और यहाँ पे आपका सेकेंड पोजीशन, सेकेंड पोजीशन और ये फोर्थ पोजीशन को ध्यान से जरा देखिए, तो यहाँ पे एक क्या मिल रहा है आपका? 25 परसेंट अर्थात 25 परसेंट क्या मिल गया? मेल मिलेगा जो लाल आँखों वाला, और 25 परसेंट मेल मिलेगा जो कैसा मिलेगा आपको? व्हाइट वाला। तो अब जरा सा ध्यान गौर कीजिएगा कि लाल आँखों वाला का जो संलग्नता का क्वालिटी जो आगे जो ज्यादा बढ़ रहा है वह किसमें बढ़ रहा है? तो फीमेल में बढ़ रहा है। अर्थात संलग्नता का जो केस है वह सबसे ज्यादा किस पे जाके मिलेगा? फीमेल वाले पे। और इस कंडीशन में कहा जाता है कि जो लिंग संलग्नता है अर्थात कि सेक्स जो लिंकेज है वह सबसे ज्यादा किसमें मिलेगी? सबसे ज्यादा हमें मिलेगी फीमेल के अंदर हमें प्राप्त होने वाली है। क्लियर है सभी को? क्लियर है Drosophila का केस? अब Drosophila का केस अगर क्लियर है तो हम लोगों ने ये बातें क्लियर कर ली कि लिंग संलग्नता, लिंग संलग्नता होगा, इसके अंदर दो क्वालिटी होंगे, होमोमॉर्फिक और कैसा हेटेरोमॉर्फिक। होमोमॉर्फिक और हेटेरोमॉर्फिक के अंदर होगा तो मुख्य रूप से जो क्रोमोसोम जिम्मेवार होगा वो एक्स क्रोमोसोम होगा। और एक्स क्रोमोसोम जिम्मेवार होने का मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे जो आँखें बनेगी या जो कंडीशन बनेगा इसमें 50% फीमेल का आपका डोमिनेशन होगा और 50% जो बच जाएँगे उसमें लाल आँखों वाले आधा और आधा क्या व्हाइट आँखों वाला मिलेगा। अर्थात कि डोमिनेशन मुख्य रूप से देखा जाए तो फीमेल का डोमिनेशन अर्थात कि एक्स क्रोमोसोम का डोमिनेशन जो होता है अपेक्षाकृत ज्यादा होता है। आशा फ्रेंड से क्लियर हो गया होगा लिंग संलग्नता अर्थात कि Sex Linkage. अब इसमें क्या है कि अब हम लोग दो केसेस जो आपका वर्णांधता और हीमोफीलिया, इनके रोग कैसे होते हैं इनके बारे में हम चर्चा हम अगले क्लास में करेंगे, ठीक है, जिसमें हम लोग इसके आगे म्यूटेशन भी जानना है हम लोग को कि यह गुण में चेंजेज कैसे आते हैं, उनके बारे में हम लोग अगले क्लास में पढ़ेंगे। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए thank you very much friends.